एक, Maanav Jeevan. Maanav Jeevan की महिमा। Maanav Jeevan परमात्मा से मिलने का एकमात्र अनमोल अवसर है। यह बार बार नहीं मिलता, इसलिए इस जीवन के मिलने पर हमें अपना अधिक से अधिक समय प्रभु भजन में लगाकर जन्म मरण के चक्र से सदा के लिए छुटकारा पाने का भरपूर प्रयत्न करना चाहिए, अन्यथा यह दुर्लभ जीवन व्यर्थ ही चला जाएगा। सुंदर मनुषा देह की महिमा बरनह साध, जामै पइये परम गुरु अविगति देव अगाध। सुंदर मनुषा देह की महिमा कहिए काहे, जाको बंछै देवता तू क्यों खोवे ताहे। सुंदर मनुषा देह यह पायो रतन अमोल, कोड़ी सटै न खोइए मान हमारो बोल। बार बार नहीं पाइए सुंदर मनुषा देह, राम भजन सेवा सुकृत यह सौदा करि लेह। सुंदर निश्चय आन तू तो ही कहूँ कर प्यार, मनुष्य जन्म की मौज यह होई न बारंबार। सुंदर तू भटकत फिरियो स्वर्ग मृत्यु पाताल, अब के या नर देह में काढ़ी आपनौ साल। सुंदर कछु संख्या नहीं बहुतक धरे शरीर, अब के तू भगवंत भज विलम करे जिनि बीर। सुंदर या नर देह है सब देहन कौ मूल, भावे या मैं समझ तू भावे या मैं भूल। सुंदर मनुषा देह धरे भज्यो नहीं भगवंत, तो पशु ज्यों पूरे उदर शूकर स्वान अनंत। सुंदर या नर देह अब खुल्यो मुक्ति को द्वार, यों ही बिरथा न खोइए तो ही कह्यो कै बार। सुंदर मनुषा देह यह तामै दोई प्रकार, यातें बूढ़े जगत मह जातें उतरे पार। माया मोह और तृष्णा में आसक्त मनुष्य। इस संसार में एक परिवार के सदस्य अपने अपने स्वार्थवश कुछ समय के लिए एक दूसरे के साथ जुड़े रहते हैं। जैसे किसी नदी के पार जाने के लिए कुछ यात्री थोड़ी देर के लिए किसी नाव में एक साथ बैठ जाते हैं, पर नदी के पार जाते ही वे सभी अलग होकर अपनी अपनी राह पर चल पड़ते हैं। उसी तरह परिवार में कुछ समय के लिए साथ रहने वाले लोगों का संबंध भी स्थायी नहीं होता।
संसार के अधिकांश लोग सांसारिक वस्तुओं की तृष्णा और लोभ में आसक्त होकर अपना सारा जीवन इनकी प्राप्ति के लिए भागदौड़ करते रहने में ही बिता देते हैं और जैसे जैसे वे बुढ़ापे की ओर बढ़ते हैं, उनकी तृष्णा और भी बढ़ती जाती है। इस बात को समझते हुए हमें संतोष धारण करके सांसारिक वस्तुओं के लोभ और चिंता से बचकर रहना चाहिए। पर संतोष करने के बदले अधिकांश लोग बचपन से बुढ़ापे तक अपने सांसारिक मोह और तृष्णा को और अधिक बढ़ावा देते चले जाते हैं और केवल अपने ही लिए नहीं, बल्कि अपने बेटों और पोतों के लिए भी धन संपत्ति को एकत्रित करने में जुटे रहते हैं। इस प्रकार इस दुर्लभ मनुष्य जीवन को, जो सांसारिक दुखों से मुक्त होने का एकमात्र अवसर है, लोग माया मोह और तृष्णा में आसक्त होकर एक जुआरी की भांति अपना सब कुछ खोकर अंत में घोर निराशा के साथ इस संसार से विदा ले लेते हैं। मात पिता बंधव सकल सुत दारा सो हेत, सुंदर बंध्या मोह करे चेतै नहीं अचेत। सुंदर स्वार्थ सो बंधै बिन स्वार्थ को नाही, जब स्वार्थ पूजे नहीं आप आप को जाहि। सुंदर अति अज्ञान नर समुझत नहीं लगार, जिन्हि लडावे लाड तू ते ठोकी हैं कपार। सुंदर माया मोह तजी भजिए आत्म राम, ये संगी दिन चारि कै सुत दारा धन धाम। सुंदर बैठे नाव में कहूँ कहूँ ते आई, पार भये कतहूँ गए त्यों कुटुंब सब जाई। सुंदर पक्षी वृक्ष पर लियो बसेरा आने, राति रहे दिन उठ गए त्यों कुटुंब सब जाने। सुंदर समझ विचार करे तेरो इनमें कौन, आप आप को जाहेंगे सुत दारा करि गौन। पल पल छीजै दहे यह घटत घटत घट जाए, सुंदर तृष्णा ना घटै दिन दिन नौतन थाई। बालापन जोबन गयो वृद्ध भये सब कोय, सुंदर जीरन हुए गए तृष्णा नौतन होय। सुंदर तृष्णा पकरि कै करम करावे कोरे, पूरी हुई न पापिनी भटकावे चहुँ वोरे। तृष्णा डायण होई कै खायो सब संसार, सुंदर संतोषी बचैं जिनके ब्रह्म विचार। सुंदर तो ही कितो कह्यो सीख न मानी एक, तृष्णा तू छाड़ै नहीं गही आपनी टेक।
सुंदर तृष्णा सर्पणी, लोभ सर्प कै साथ। जगत पिटारा माहे, अब तू जिन घालै हाथ। सुंदर तृष्णा है छुरी, लोभ खड़ग की धार। इन ते आप बचाइए, दोनों मारण हार। पूरण ब्रह्म निरंजन राया, तिन यहु नख सिख साज बनाया। ताकहूँ भूल गए बिभचारी, अय्या मनशहूँ बूझ तुम्हारी। बालापन मह भय अचेता, मात पिता सौ बांध्यो हेता। प्रथमे चूके सुध न संभारी, आया मनुष्य बूझ तुम्हारी। मात पिता जोर्यो सन मंधा, कै कुछ आपही कियो धंधा। लै करी पास गरे मह डारी, अय्या मनशहूँ बूझ तुम्हारी। ता पीछे जोबन मद माता, अति गति हुए विषयासन राता। अपनी गनै न पर की नारी, अय्या मनशहूँ बूझ तुम्हारी। आठों पहर विषय रस भीना, तन मन धन जुवती को दीना। ऐसी विषया लागी प्यारी, अय्या मनुष्यहूँ बूझी तुम्हारी। उद्यम करि करि जोरी माया, कै कछु भाग्य लिख्यो सो पाया। अजहूँ तृष्णा अधिक पसारी, अय्या मनुष्य बूझ तुम्हारी। ऐसे करत बुढ़ापा आया, तब काठी करे पकरी माया। कौड़ी खर्चत कसकै भारी, अय्या मनुष्य बूझ तुम्हारी। मेरे बेटे पोते खई हैं, मेरी संची कोऊ न लई हैं। ईश्वर की गति कछु न विचारी, अय्या मनुष्य ही बूझे तुम्हारी। अब तो निकट मौत चले आई, रोक्यो कंठ पित्त कफ बाई। जम दूतनी पासी विस्तारी, अय्या मनुष्य बूझ तुम्हारी। हंस बटाऊ किया पयाना, मृतक देखि करे सबे डराना। घर मह तै ले जाहु निकारी, अय्या मनशहूँ बूझ तुम्हारी। लै मसान में आए जब ही, किए काठ इकट्ठे सब ही। अग्नि लगाई दियो तन जारी, अय्या मनुष्यहूँ बूझ तुम्हारी। हितकारी सो रोवहें गाढ़ें, क्रिया करें जने द्वे ठाडे। बेटा ठोके मूंड कपारी, अय्या मनुष्यहूँ बूझ तुम्हारी। संच संच करी राखी माया, औरह दिया न आपन खाया। हाथ झार ज्यों चल्यो जुबारी, अय्या मनुष्यहूँ बूझ तुम्हारी। सुकृत न कियो न राम संभार्यो, ऐसो जन्म अमोलिक हार्यो। क्यों न मुक्ति की पौरी उघारी, अय्या मनुष्यहूँ बूझे तुम्हारी। प्रभु सो सन्मुख कबू न हुए, धंधा ही मैं पच पच मुए। भजे न विश्व भरन बनवारी, अय्या मनुष्य हूँ बूझे तुम्हारी। चेति सकै सो चेतहु भाई, जिनि ढहकावो राम दुहाई। Sundardas कहें जो पुकारी, अय्या मनुष्य हूँ बूझे तुम्हारी। काल का प्रहार। जब तक चेतन आत्मा इस जड़ शरीर में रहती है, तब तक मनुष्य को साधारणतः अपनी असलियत का ज्ञान नहीं रहता और वह अपने शरीर को देख गर्व से फूला नहीं समाता। वह नहीं समझता कि आत्मा के इस शरीर से निकलते ही यह शरीर मिट्टी का ढेर बनकर रह जाएगा या इसे जलाकर राख कर दिया जाएगा। पर जो मनुष्य इस शरीर से अपनी ममता को निकालकर प्रभु के भजन में मग्न रहता है, उसे अपनी रत्न के समान अनमोल, निराकार और निर्लेप आत्मा का ज्ञान प्राप्त हो जाता है और वह परमात्मा से मिलकर अपने Maanav Jeevan को सार्थक बना लेता है। काल ग्रसत है बावरे, चेतत क्यों न अजान। सुंदर काया कोट में होए रहा सुल्तान। सुंदर काल महाबली मारे मोटे मीर, तू कौने की गनती में चेतत काहे न बीर। सुंदर काल गिराई दे एक पलक में आई, तू क्यों निर्भय हुए रह्यो देख चल्यो जग जाई। सुंदर तेरी ओर कौन ताकि रहे जमदूत, बैरी बैठे बार नै तू सोवे केह सूत। सुंदर सूवा पिंजरे केली करे दिन रात, मिनकी जाने खाव कब ताकि रहे इह भांत। सुंदर मूसा फिरत है बिलते बाहर आई, काल रह्यो अहें ताकि कर कबहुक लै उठाई। सुंदर मछरी नीर में बिचरत अपने ख्याल, बगुला लेत उठाई के तोई ग्रसै यों काल। सुंदर तो कौ मारी है काल अचानक आई, तीतर देखत ही रहे बाज झपट ले जाई। यों मति जाने बावरे काल लगावे बेर, सुंदर सब ही देखते होई राख की ढेर। सुंदर तो तू उबरी है समरथ सरने जाई, और जहां तहां तू फिरे काल तहां तहां खाई। सुंदर गाफिल क्यों फिरे सावधान किन होए, जम जौरा तक मार हैं घरी पहरे मैं तोए। सुत कलत्र माता पिता भैया बंधु समेत, सुंदर सबको देखते काल ग्रास कर लेत।
जोर चले कहीं कौन को, सब कुटुंब घर माहे। सुंदर काल उठाई ले, देखत ही रह जाहे। सुंदर घर घर रोवणो, पर्यो काल की त्रास। केक जारन को गए, फिर केक को नास। साधक सिद्ध सबे डरे, तपी ऋषिवर मौन। योगी जंगम बापुरे, सुंदर गनती कौन। एक रहे करता पुरुष, महाकाल को काल। सुंदर बहु बिनसै नहीं, जाको यह सब ख्याल। सुंदर उठते बैठते, जागत सोवत काल। निर्भय कोई न रह सके, काल पसार्यो जाल। जगत जोई जो कृत करे, सो सो भय संयुक्त। सुंदर निर्भय राम जी, कै कोई जन मुक्त। काल ग्रसै आकार को, जामै सकल उपाधि। निराकार निर्लेप है, सुंदर तहां न ब्याधि। सुंदर काल तहां तहां, जब लग है अज्ञान। ममत गयो जब देह को, तब व्यापक भगवान। सुंदर बंध्या देह सो, तब लग ग्रासै काल। छाड़ ममत न्यारो भयो, रज्जु विषय कत ब्याल। सुंदर भूलो आप को, खोई अपनी ठौर। देह माहि मिली देह सो, भयो और को और। सुंदर चेतनी आत्मा, जड़सों कियो स्नेह। देख खेसों मिली रह्यो, रत्न अमोलक येह। Maanav Jeevan को व्यर्थ गंवाना। Maanav Jeevan को सर्वोत्तम माना जाता है, क्योंकि परमात्मा को प्राप्त करने का यही एकमात्र दुर्लभ अवसर है। यह जीवन केवल थोड़े से समय के लिए ही प्राप्त होता है, इसलिए व्यर्थ की सांसारिक विषय वासनाओं में फंसकर इसे बर्बाद न करके अपने सद्गुरु के आदेशानुसार सावधानी के साथ प्रभु भजन में लगाना चाहिए, अन्यथा हमारी जीवन नौका भवसागर से पार न होकर भवसागर के जल में ही बह जाएगी। तौ सही चतुर तू जान परबीन, अति परे जिनी पंजरे मोह कुआ। पाई उत्तम जन्म लाई ले चपल मन, गाई गोबिंद गुण जीते जुआ। आपु ही आपु अज्ञान नलनी बंध्यो, बिना प्रभु विमुख कै बार मुआ। दास सुंदर कहे परम पद तो लहै, राम हरि राम हरि बोल सुआ। बार बार कह्यो तो ही, सावधान क्यों न होहि। ममता की मोट सिर काहे को धरतु है।
मेरो धन मेरो धाम, मेरे सुत मेरी बाम, मेरे पशु मेरो ग्राम, भूलो यों फिरतु है। तू तो भयो बावरो, बिकाई गई बुद्धि तेरी, ऐसो अंधकूप ग्रह तामै तू परतु है। सुंदर कहत तोहे नैकहूँ न आवे लाज, काज को बिगार कै अकाज क्यों करतु है। बालू माहे तेल नहीं निकसत काहू विधि, पाथर न भीजै बहु बरसत घन है। पानी के मथे ते कहूँ घीव नहीं पायत, कूकस कै कूटै नहीं निकसत कन है। शून्य ते मूठी भरे ते हाथ न परत कछु, अवसर के बाहें कहा उपजत अन है। उपदेश औषध कवन विधि लागे ताहे, सुंदर असाध्य रोग भयो जाके मन है। बैरी घर माहे तेरे जानत सनेही मेरे, दारा सुत बित तेरो खोसी खोसी खाहेंगे। और ऊ कुटुंब लोग लूटे चहु वोरही ते, मीठी मीठी बात कहें तोसों लपटाहेंगे। संकट परेगो जब कोऊ नहीं तेरो तब, अतहि कठिन बाकी बेर बुट जाहेंगे। सुंदर कहत ताते झूठो ही प्रपंच यह, सुपने की नाहे सब देखत बिलाहेंगे। बारू के मंदिर माहे बैठ रह्यो थिर होई, राखत है जीवने की आशा कैउ दिन की। पल पल छीजत घटत जात घरी घरी, बिनसत बार कहा खबरि न छिन की। करत उपाय झूठे लैन then खान पान, मूसा इत उत फिरै ताकि रही मिन की। सुंदर कहत मेरी मेरी करि भूलो शठ, चंचल चपल माया भई किन किन की। पायो है मनुष्य देह अवसर बन्यो है आई, ऐसो देह बार बार कहो कहाँ पाइये। भूलत है बावरे तू अब के सयानो होई, रतन अमोल यह काहे को ठगाइये। समुझ विचार करि ठगन को संग त्यागे, ठगाबाजी देख कहूँ मन न डुलाइये। सुंदर कहत तोहि अब सावधान होई, हरि को भजन करे हरि मैं समाइये।
घरि घरि घटत छीजत जात छिन छिन, भीजत ही गरि जात माटी कौसो ढेल है। मुक्ति हु के द्वार आई सावधान क्यों न होही, बार बार चढ़त न त्रिया कोसो तेल है। करिलै सुकृत हरि भजन अखंड उर, याही में अंतर परै या में ब्रह्म मेल है। मनुष्य जन्म यह जीति भावे हारे अब, सुंदर कहत या मैं जुआ कौसो खेल है। पाई अमोलक देह इह, नर क्यों न विचार करे दिल अंदर। कामहु क्रोधहु लोभहु मोहहु, लूटत हैं दसहु दिसि द्वंदर। तू अब बंछत है सुर लोक ही, कालहु पाई परैसु पुरंदर। छाड़ कुबुद्धि सुबुद्धि हृदय धरे, आत्म राम भजै किन सुंदर। कौन कुबुद्धि भई घट अंतर, तू अपनो प्रभु सो मन चोरै। भूल गयो विषया सुख में, सठ लालच लागी रह्यो अति थोरै। ज्यों कऊ कंचन छार मिलावत, लै करी पाथर सो नग फोरै। सुंदर या नर देह अमोलिक, तीर लगी नौका कत बोरै। देखत के नर दीसत है, पर लक्षण तो पुसके सब ही हैं। बोलत चालत पीवत खात सु, वै घरि वै बन जात सही हैं। प्रात गए रजनी फिरी, आवत सुंदर यों नित भार वही हैं। और तो लक्षण आई मिले, सब एक कमी सिर श्रृंग नहीं है। करत प्रपंच इन पंचनी कै बस पर्यो, पर दारा रत भय न आनत बुराई को। पर धन हरै पर जीव की करत घात, मद्य मांस खाई लव लेश न भलाई को। होई गो हिसाब तब मुखते न आवे जवाब, सुंदर कहत लेखा लेत राई राई को। इहाँ ते किए बिलास जम की न तोहे त्रास, उहाँ तो न हुए हैं कछु राज पोंपा बाई को। जन्म सिरानो जाई भजन विमुख शठ, काहे को भवन कूप बिन मीच मरे है। गहत अविद्या जान शुक नलिनी ज्यों मूड़, कर्म विक्रम करत नाहि डरी है। आपो ही तै जात अंध नरकन बार बार, अजहू न शंक मन माहे अब करी है।
दुख को समूह, अब लोकी कै न त्रास होई, सुंदर कहत नर नागपास परे है। झूठो जग एन, सुन नित्य गुरु बैन, देखें आपने हूँ नैन, तो अंध रहे जवानी में। केते राव राजा रंक भये, रहे चली गए, मिल गए धूर माही, आए ते कहानी में। सुंदर कहत अब ताहे न सुरत आवे, चेतै क्यों न मूढ़ चित लाए हिरदानी में। भूले जन दाव जात, लोह कौसो ताव जात, आव जात ऐसे जैसे नाव जात पानी में। Maanav Jeevan का सार। परमात्मा की प्राप्ति केवल मनुष्य जीवन में ही हो सकती है और यह जीवन केवल थोड़े से समय के लिए मिलता है। इसलिए हमें शीघ्र से शीघ्र प्रभु भजन में लगकर नाम की साधना द्वारा प्रभु से मिलने का अपना कार्य पूरा कर लेना चाहिए, अन्यथा जीवन के अंत में हमें केवल निराशा ही हाथ लगेगी। अज्ञान में फंसे रहने के कारण हम अपना जीवन पशुओं जैसा बिताकर अपना अमूल्य जीवन बर्बाद कर डालते हैं। पर यदि हम किसी साधु संत की संगति का लाभ उठाकर प्रभु भजन में लग जाएं, तो हम अविनाशी परमात्मा से मिलकर सदा के लिए अमर हो सकते हैं। इस प्रकार हम अपने जीवन को सार्थक बना सकते हैं। सुंदर यों ही देखते अवसर बीत्यो जाई, अंजुरी माहे नीर ज्यों किति बार ठहराई। सुंदर अब तेरो खुशी बाजी जीत की हारे, चौपड़ कौसों खेल है मनुषा देह बिचारे। सुंदर याही देह में हार जीत कौ खेल, जीतै सो जगपति मिलै हारे माया मेल। सुंदर भटक्यो बहुत दिन अब तू ठौहर आओ, फेर न कबहूं आई है यह अवसर यहु डाओ। सुंदर दुख न मान तू तोहे कहूं उपदेश, अब तो कछुक सरम गह धौले आए केश। सुंदर बैठो क्यों अबै उठकर मार्ग चाले, कै कुछ सुकृत कीजिए कै भगवंत संभाले। सुंदर ठग्यो अनेक बार सावधान अब होई, हीरा हरि को नाम ले छाड़ विषय सुख लोह।
सुख दुख छाया धूप है, सुंदर कर्म सुभाव। दिन द्वय शीतल देखिए, बहुर तप्त मैं पाऊं। ते नर सुख किए घने, दुख भोगिए अनंत। अब सुख दुख को पीठ दे, सुंदर भज भगवंत। बेग बेग नर राम संभाल, सिर पर मूछ मरोरत काल। यातन का लेखा है ऐसा, काचा कुंभ भरिया जल जैसा। बिनसत बार कछु नहीं होई, पीछे फिरी पछतावे सोई। को तेरो तू काको पूत, घर घर नौमन उरझ्यो सूत। नीके समुझ देख मन माहे, आठ बाट सबको ही जाहे। ममता मोह कौन सो करे, बाट बटोही क्यों नहीं डरे। संगी तेरे सबै सिधाए, ताको then संदेशा आए। मनुष्य देह दुर्लभ है सही, शिव बिरंच शुक नारद कही। सुंदर दास राम भज लेह, यह अवसर बरिया पुनि येह। सोई सोई सब रैन बिहानी, रतन जन्म खबर न जानी। पहले पहर मरम नहीं पावा, माता पिता सो मोह बंधावा। खेलत खात हंस्या कहूँ रोया, बालापन ऐसे ही खोया। दूजे पहर भया मत वाला, परधन परत्रिय देख खुसाला। काम अंध कामिनी संग जाई, ऐसे ही जोबन गयो सिराई। तीजे पहर गया तरनापा, पुत्र कलत्तर का भया संतापा। मेरे पीछे कैसी होई, घर घर फिर है लरिका जोई। चौथे पहर जरातन व्यापी, हरि न भज्यो इह मूरख पापी। कहें समुझावे सुंदर दासा, राम बिमुख मरि गए निरासा। तोहे लाभ कहा नर देह को, जो नहीं भजे जगतपति स्वामी, तो पशुअन में छेह को। खान पान निद्रा सुख मैथुन, सुत दारा धन गेह को। यह तो ममत आहे सब हिन को, मिथ्या रूप सनेह को। समझ बिचारि देख या तन को, बंध्यो पूतरा खेह को। सुंदर दास जान जग जूठो, इनमें कोऊ न कह को। नर राम भजन कर लीजिए, साध संगति मिल हरि गुण गइये। प्रेम मगन रस पीजिए। भ्रमत भ्रमत जग में दुख पायो, अब काहे कौ छीजिए। मनुष्य जन्म जान अति दुर्लभ, कारज अपनौ कीजिए। सहज समाधि सदा लय लागे, इह विधि जुग जुग जीजिए। सुंदर दास मिले अविनाशी, दंड काल सिर दीजिए।